दोस्तों मैं अंगीता पर्मार आपके समक्स फिर से एक बार हाजीर हूँ आज हम इकाई नमबर आंट बरत मिलाप भाग एक का अभ्याश करेंगे जिसका साहित्य प्रकार है एकांकी एकांकी को नाटक के द्वारा प्रस्तूत किया जाता है दोस्तों आपसे प्रस्त न पूछूंगी दोस्तों हमारे हिंदू धर्म में कौन-कौन से दो महा काव्या है बताएए दो महा काव्या है वेरी गूट पहला है रामायन और दुसरा है महा भारत तो दोस्तों रामायन की रचना किस ने की थी वेरी गूट वालमी कीने की थी महर्शी वालमी कीने रामायर की रचना की थी जो काव्य के रूप में प्रस्तूत है दोस्तों रामायर में बगवान श्री राम के बारे में हैं आप बगवान श्री राम को तो जानते ही हैं अयोध्या के राजा दसरत के सबसे बड़े पुत्र थे श्री रा दस्रत राजा की तीन राणिया थी कौन-कौन सी राणिया थी? तो कौन-कौन सी थी सबसे पहली कौशलिया, दूसरी, कई-कई और तीसरी समित्रा थी दस्रत राजा के चार पुत्र थे कौन-कौन से चार पुत्र थे डोस्तो? तो राम, लक्षमर, बरत और शत्रुग्न ये चार पुत्र थे भगवान राम की माता का नाम क्या था कउशल्या थी लक्षमर की माता का नाम क्या था तो सुमित्रा नंदन सुमित्रा के पुत्र थे लक्षमर और कई-कई के पुत्र थे बरत और शत्रुग्न तो दोस्तों आप लोगोंने रामायन तो पड़ी होगी, आप लोगोंने टेलिविजन पर रामायन को देखा ही है, देखा है ना कि भगवान श्री राम 14 साल के लिए वनवास जाते हैं, कई-कई का वचन का पालन करने के लिए कई-कई ने दस्रत राजा से वर्दान मांगा थ कि उनके बेटे बरत को राजगाडी मिले और श्री राम को 14 साल का वनवास प्राप्त हो, माता-पिता की आग्न्या का पालन करने के लिए उनके वचन को रखने के लिए श्री राम, सीता और लक्षमन तीनों कहां गये थे? वन में गये थे, कितने साल के लिए गये थे? 14 साल के लिए गये थे दोस्तों, और वहां रावन ने सीता का हरण किया, और उन्हें कहां ले गये? लंका में ले गये, और राम और रावन का युद्ध हुआ, इसके बिश में कई ऐसे पात्रा आए, जैसे कि हनुमान जी आए, विभीशन, जतायू, कई सारे पात्रा इसमें हैं राम और रावन का युद्ध हुआ, जिसमें राम की विज़ई हुई, और सीता माता को लेकर श्री राम लक्षमन कहां गये? वापिस अयोध्या में गये, और जिस दिन वे अयोध्या में गये थे, वहां प्रजा जनों ने दिवाली की तरह उत्सव मनाया था, और तबी से लोग को त blows आ सारे नगर को दियों से जलाया गया था, उनकी खुशी में, उनके आनद में लोग उत्सव मना रहे थे, और तबी से हम दिपावली का त्योहार मनाते हैं, इस इकाए में भरत मिलाप्, आज हम भरत मिलाप् नामक इकाए का अब्याष करेंगे, जिसमें श्री श्री राम क्या कहते हैं नगर जनों से कि जब तक में वनवास खत्म करके वापिस ना लोटू तब तक तुम बरत को अपना राजा समझों। रगुकुल की रीत है। रगुकुल की रीत क्या है। तो रगुकुल रीत सदा चली आई, प्रान जाए पर वचनन जाई। प्रान चला जाएगा, मगर एक बार जो वचन दे दिया, उस वचन का पालन वे अवश्य ही करेंगे। और यही वचन का पालन करने के लिए, श्री राम कहा गए थे? वन में गए थे। 14 साल अपने माता-पिता की आग्या का वचन का पालन करने के लिए वे वनवाश गए थे तो अपने कर्तव्यों को किस प्रकार पालन किया जाता है, किस प्रकार निभाते हैं यहां इस इकाई में हम आज समझने वाले हैं ओके दोस्तो इकाई नमबर आंठ बरट मिलाप इकाई की शुरुवार करते हैं माता-पिता की आग्या का पालन करने है तू राम वन में गए उनके साथ सिता भी गई बरट को इस बात का पता चलने पर वे अयोध्या के सिहासन पर नहीं बैठे अपीतू यानि की परन्तू सिहासन पर राम की खड़ाओ रखकर उन्होंने सेवक की बाती राजकाज किया राजकाज यानि की राजय का कामकाज किया इसलिए कहा है बाई हो तो भरत जैशा दोस्तो माता पीता की आग्निया का पालन करने के लिए राम लक्ष्मर और सीता कहां गए थे वन में गए थे तो यहां पे बरत जो है वो राम को मनाने के लिए वन में जाते हैं उन्हें वापिस अयोध्या लाने के लिए तो यहां द्रश्य नमबर एक और दो के माद्याम से हम सीखेंगे वन का एक भाग कुतिया के बाहर कुतिया यानि की जौपडी जौपडी के बाहर राम और सीता बैठे हुए हैं कौन बैठा है? राम और सीता पास ही दनुश बान लिये लक्षमन खड़े हैं पास में क्या लिये लक्षमन खड़े हैं? तो उनके पास दनुश बान है आप चित्र में देख सकते हो राम सीता और लक्षमन है और राम और लक्षमन के हाथों में दनुश बान है द्रश्य एक राम बाई लक्षमन जड़ा देखो तो यह आवाज कहां से आ रही है? राम कहते हैं कौन लोग है जरा द्यान से देखो लक्षमर कहते हैं द्यान से देखकर अरे यह तो बरत है साथ ही बहुत से लोग है हमें साउधान हो जाना चाहिए यहां साउधान हो जाना मुहावडा है जिसका अर्थ है चोकनना हो जाना सायद वे लोग लड़ने के लिए आ रहे हैं राम कहते हैं हस्ते हुए बाई लक्षमन तुम दो बीना बाट सक करने लगते हो शक यानि संका इतने वर्ष शात रहकर भी बरत को नहीं पहजाना लक्षमन कहते हैं उत्तेजित होकर उत्तेजित यानि की आवेश में क्रोध में आकर उत्तेजित यानि गुशे में आ कर पेचाना क्यों नहीं उसी मा का तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया लक्षमर कहते हैं कि हाँ पेचानता हूं उसी का ही बेटा है जिसने हमें यहां वनवास को दिलाया है वनवास बेजा है सीता कहती है इसमें बेचारे बरत का क्या दोश उसमें बरत की क्या गलती है लक् यही पे आ रहे हैं, यहां द्रश्य एक समापत होता है, अब हम द्रश्यदो की और आगे बढ़ेंगे, द्रश्यदो, बरत दोड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं, कुटिया यानि जोंपडी, निकट यानि समीप, पास, बरत राम को देखकर दोड़ते हुए उनके पा रहे हैं, वे राम के चरणों में पढ़ते हैं, वे राम के पाउं में पढ़ जाते हैं, पैडों में पढ़ जाते हैं, राम बरत को उठा कर गले लगा लेते हैं, और गले लगा लेते हैं, गले लगाना यानि की प्यार से मिलना, विद्यार्थी मित्रों आप चित्रा में देख सकते हो कि किस प्रकार बरत उनके पैड़ों में पड़ गए हैं और राम भगवान उन्हें गले लगा रहे हैं और उनकी आँखों में से आसु बह रहे हैं अपने भाई को देखकर वे गदगद हो गए बरत कहते हैं रोते हुए वह रो रहे हैं मुझे एक शमा कीजिये प्रभू मुझे माफ कर दीजिये आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं मेरा कोई भी ऐसा हाथ नहीं है आप मुझसे बड़े हैं आप ही को राजा बनना चाहिए मैं आपको लेने आया हूँ, आप सब अयोध्या चलिए, नगरवासियों की भी यही इच्छा है, निराश्न की जिये प्रभू, देखो, बरत राम से क्या कहते हैं, कि आपको वनवास दिनाले में मेरा कोई भी हाथ नहीं है, और आप ही राजा है, और आप ही राजा बनने चा लिए, राम कहते हैं, भाई भरत, मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन नहूं, बहुत ही खुश हूं, तुम्हारा प्रेम देखकर, किन्तु मैं माता पिता की आग्न्या का पालन करने हैं तू, वन में आया हूँ, राम ने क्या कहा, कि वे माता पिता की आग्न्या का पाल द्या लोटूंगा एक नागरिक कहते हैं नहीं प्रभू आपको हमारे साथ चलना ही होगा आपके बिना प्रजा दुखी है प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है देखो यहां एक नागरिक है जो कहते हैं कि नहीं नहीं प्रभू आपको तो हमारे साथ चलना ही होग आपके विना हम प्रजाजन सभी दुखी है और राजा का कर्तव्य यही है कि प्रजा को सुखी रखना राम कहते हैं नगर जनो इस समय मातापिता की आगन्या का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है बरत मेरा भाई है जब तक मैं वनवास पुरा करके न लोटू तब तक भाई बरत आप सब के सुकडुक का ध्यान रखेगा आप उसे राजा माने यह मेरा आदेश है आदेश यहनी आगना हुकम है विद्यार्थी मित्रो राम ने नगरजनों से क्या कहा तो नगरजनों से कहा कि जब तक मैं वनवास पुरा करके न लोटू तब तक भाई बरत को ही आप राजा समझे और वही आपके सुकडुक का ध्यान रखेगा यह मेरा आदेश है भरत कहते हैं कुछ सोच कर अच्छा प्रभू जैसी आपकी आग्या पर मेरी एक मिंती है उसे स्विकार करे भरत कहते हैं की ठीक है प्रभू आपकी जैसी आग्या हुकम बगर मेरी एक बिंती है एक प्रातना है जो आप स्विकार करे राम कहते हैं बोलो क्या चाहते हो राम कहते हैं की बताओ क्या चाहते हो तुम राम कहते हैं खडाओ खडाओ का क्या करोगे क्या करोगे खडाओ का बरत कहते हैं इन्हें सिहासन पर रखकर आपके लोटनेटक सेवक की तरह राज काज करूंगा क्या कहा बरत ने कि खड़ाओ को सिहासन पर रखेंगे और आप जब तक न आए तब तक वह क्या करेंगे राज्य का कामकाच करेंगे बरत का प्रेम देखकर राम, सिता और लक्षमन गद गद हो जाते हैं गद गद हो जाना यह एक मुहावरा है यानि कि पुलकित हो जाना आनन्दित हो जाना रामचंद्र आगे बढ़कर बरत को गले लगाते हैं राम चंद्र ने क्या किया भरत को गले लगाया आलिंगन दिया खड़ाव लेकर भरत तथा नगरचन राम और भरत की जई बोलते हुए विदा होते हैं देखो भरत यहां राम की खड़ाव लेकर अयोध्य वाश्रियों के साथ विदा लेते हैं चित्र में आप लोग देख सकते हो कि किस प्रकार भरत स्री राम की खड़ाव लेते हैं और खड़ाव को लेकर वे नगरवाश्रियों के साथ अयोध्या की और वापस जाते हैं राम अयोध्या वापस नहीं गए और भरत और नगरवाशी स्री राम के खड़ाव लेकर अयोध्या की और चल पड़े विद्यार्थी मित्रों अब हम इस इकाई में आने वाले सब्दार्थ और मुहावरे की चर्चा करेंगे सब्दार्थ कुटिया जोंपडी शायद कदाचित शक शंका निकट नजदिक चरण पैर दोश अपराद कर्तव्य फर्ज विद्यार्थी मित्रों आप लोगों ने इकाई नमबर आट बरत मिला बाग एक का अभ्याज किया मैं आसा करती हूँ कि आप लोगों को भाग एक में सम्पूर समझ आ गई होगी आप लोगों ने इस इकाई के सब्दार्थ और मुहावरे के भी चर्चा की आप लोगों को सम्पूर समझ आ गई होगी नए वीडियो में अभ्यास के प्रश्न की हम चर्चा करेंगे तब तक के लिए, बाई, टे केर